So hi guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं bank nifty के ऊपर नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए मेरे क्या व्यूज़ रहेंगे, सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, क्या यहाँ से आगे मार्केट में कुछ रिवर्सल, कुछ रिकवरी देखने को मिल सकती है, क्या अभी जो बेरिश टर्म था वो खत्म हो चुका है, क्या अभी यहाँ से मार्केट अपसाइड की जर्नी पकड़ेगा, ये सबके ऊपर आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और इस चैनल के ऊपर अभी नए आए हैं, उन लोगों को मैं बताना चाहूँगी, मैं इस चैनल पे Nifty और bank nifty के ऊपर एनालिसिस करती हूँ, साथ, साथ में शेयर मार्केट के रिलेटेड सारी अपडेट, सारी न्यूज़ आपको मेरे चैनल के ऊपर मिल जाएगी। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। वीडियो शुरू करने से पहले एक और इम्पोर्टेंट बात बताना चाहूँगी, अगर आप Nifty bank nifty के अंदर ऑप्शंस के अंदर ट्रेड करना चाहते हो और डेली मिनिमम आप तीन से चार हज़ार तक का प्रॉफिट बनाना चाहते हो तो आप मेरा प्रीमियम टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी फ़ीस सिर्फ और सिर्फ फोर थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ है। और इसमें आपको बेनिफिट्स क्या मिलता है तो देखिए, इसमें आपको Nifty और bank nifty के लिए डेली कॉल्स मिलते हैं, साथ में आपको लाइव मार्केट सपोर्ट भी मिलता है और स्टॉक्स भी मिलते हैं, स्टॉक्स के ऑप्शंस भी मिलते हैं। यहाँ पे fix stop loss and target दिया जाता है, आपकी जो भी क्वेरी है आपको सॉल्व करके मिलेगी। प्रोसीजर सिंपल है, आपको इस यूपीआई आईडी पे पेमेंट सेंड करना है या फिर इस क्यूआर कोड को स्कैन करके पैसे सेंड करने हैं। पैसे सेंड हो जाने के बाद आपको इस नंबर के ऊपर व्हाट्सएप कर देना है पेमेंट का स्क्रीनशॉट और अपना नाम और नंबर। अगर आप चाहते हो कि आप सिर्फ एक्सपायरी ट्रेडिंग करो तो एक्सपायरी ट्रेडिंग के लिए भी ग्रुप है, फोर हंड्रेड रुपीज़ पर एक्सपायरी। अगर आप इस एक्सपायरी के लिए चाहते हो तो आपको अभी से पेमेंट करना होगा ताकि मैं आपको कल ऐड कर सकूं। और इसका भी बेनिफिट सेम है, आपको फिक्स स्टॉप लॉस मिलता है और इनमें आपको एक्स्ट्रा और मिलता है Nifty और bank nifty का चार्ट। तो अगर आप सीखना भी चाहते हो, प्रैक्टिकल ट्रेडिंग भी करना चाहते हो और साथ में अच्छा खासा प्रॉफिट भी बनाना चाहते हो तो आप ये ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। और ये जो पब्लिक टेलीग्राम ग्रुप है जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दी हुई है, यहाँ पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। यहाँ पे मैंने कुछ स्क्रीनशॉट्स भी डाले हुए हैं मेंबर्स के प्रॉफिट्स के साथ में जो ट्रेड्स हम लेते हैं एक्सपायरी के दिन उसके स्क्रीनशॉट डाले हुए हैं आपके नॉलेज के लिए। साथ में आज भी मैंने डेमो कॉल दिया था और एवरीडे मैं यहाँ पे डेमो कॉल देती हूँ ताकि आपको आइडिया मिल सके कि कैसे कॉल्स प्रीमियम टेलीग्राम के अंदर आपको मिलते हैं और इस पब्लिक टेलीग्राम आईडी के ऊपर आपको Nifty का एनालिसिस भी मिल जाएगा। तो देखिए आज भी बहुत सारे लोगों को बढ़िया प्रॉफिट हुआ है और ये देखिए इन सबके स्क्रीनशॉट मैंने यहाँ पे डाले हुए हैं, जो भी मेंबर्स हैं उनका स्क्रीनशॉट डाला, उन्होंने साफ साफ कहा हुआ है कि फोर थाउजेंड रुपीज़ की फ़ीस एक दिन के अंदर ही उनकी रिकवर हो चुकी है, साथ में उनको प्रॉफिट भी हो चुका है। तो आप सोच सकते हो मिनिमम अमाउंट है four thousand rupees per month और इस अमाउंट के अंदर आप पूरा महीना प्रॉफिट बना सकते हो अगर आप प्रॉपर ट्रेडिंग करते हो तो। ये सारे लोग मेरी मैसेजेस को रूल्स के हिसाब से फॉलो करते हैं ताकि इनका जो प्रॉफिट है वो बढ़िया होता है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि एग्जिट कर लेते हैं फर्स्ट टारगेट से पहले ही घबरा कर। तो ऐसे में मैंने इसीलिए लाइव मार्केट सपोर्ट बोला है कि अगर आपको कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हो ताकि मैं आपको गाइड कर सकूँ। अगर मुझे लगेगा कि ट्रेड रिस्की है तो मैं उसी टाइम पे बोल दूंगी कि एग्जिट कर लीजिएगा, ट्रेड रिस्की लग रहा है। तो ऐसी बात है, अगर आप प्रॉपर मैसेजेस फॉलो नहीं करोगे तो आपको ये प्रॉफिट नहीं होगा। ये बहुत सारे लोगों ने आज मुझे स्क्रीनशॉट भेजे हुए हैं, कुछ लोगों ने वीडियोस भी भेजे हुए हैं और बोला है कि डाल दो करके। बहुत ही बढ़िया प्रॉफिट हमें आज हुआ है और रोज़ ही होता है। बहुत सारे लोग मुझे स्क्रीनशॉट भेजते हैं लेकिन मैं नहीं शेयर करती हूँ क्योंकि मुझे नहीं पसंद है कि ऐसी बातें सब शेयर करना, क्योंकि ये सब पर्सनल थिंग है। प्रॉफिट जो होता है वो भी आपका खुद का है। मैंने सिर्फ आपको कॉल दिया, आपने प्रॉपर ट्रेडिंग की है इसीलिए आपको इतना प्रॉफिट हुआ है। तो ये सारी बातें हैं, अगर आप चाहते हो तो आप भी ये प्रॉफिट बना सकते हो अगर आप हमारा प्रीमियम टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करते हो तो। तो I hope कि आपको समझ में आ चुका होगा सारी प्रोसीजर। तो आज ही प्रीमियम टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर ज्वाइन करने के बाद मैंने आपको अगर टेलीग्राम के ऊपर ऐड नहीं किया है तो मुझे रिमाइंड डाल देना है, क्योंकि अभी दो दिन से मैं बाहर थी, इसीलिए अगर कोई मिस हो गया होगा तो आप मुझे बस रिमाइंड डाल देना। लेकिन ऑलमोस्ट सारे लोगों को मैंने ऐड कर दिया है। फिर भी अगर कभी आगे चलकर अगर आप पेमेंट हो जाने के बाद ऐड नहीं होते हो तो मुझे रिमाइंड डाल देना बस। सो, अभी हम लोग चालू करते हैं आज का एनालिसिस Nifty बैंक के साथ। तो Nifty बैंक की क्लोजिंग कहाँ पे आई है? तो Nifty बैंक के अंदर रिकवरी देखने को मिली है। तो मैंने क्या कहा था आपसे कि अगर रिकवरी देखने को मिलेगी Nifty बैंक के अंदर तो Nifty बैंक को कम से कम thirty nine thousand one के ऊपर की क्लोजिंग हमें देना होगा, इसके ऊपर एक कैंडल फॉर्म करना होगा। और देखिए क्या हुआ, आज Nifty बैंक ने वही किया, 39,000 ही नहीं 39,500 के ऊपर की क्लोजिंग हमें मिल चुकी है। और मैंने पब्लिक टेलीग्राम के ऊपर 39,400 सी का कॉल भी दिया था और कहा भी था कि अगर ये 300 के ऊपर सस्टेन कर लेता है तो अच्छी खासी रैली भी देखने को मिलेगी। तो I hope कि पब्लिक ग्रुप वालों को भी अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ है। बीच में बहुत सारे लोगों ने मुझे स्क्रीनशॉट भेजे थे, उनको एक कॉल के अंदर सत्रह अठारह हज़ार का प्रॉफिट हुआ है। तो ये है हमारे कॉल्स की ताकत। तो अगर आप चाहते हो कि आप भी इतना प्रॉफिट बनाओ तो आप भी ज्वाइन कर सकते हो। और यहाँ पे प्रॉफिट बनाने के साथ साथ आपका नॉलेज भी बिल्डअप हो रहा है, आपको ट्रेडिंग के बारे में नॉलेज भी मिलता है। Nifty bank nifty के लिए सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल्स भी आपको चार्ट पे मिलते हैं ताकि आपको आगे चलकर फायदा हो सके। तो अभी देखिए 39,763 के पास Nifty बैंक ने क्लोजिंग दी है और इस कैंडल को देखते हुए अगर देखें तो बुलिश कैंडल यहाँ पे Nifty बैंक ने तीन सेशंस के बाद फॉर्म की है और जो कैंडल है वो बहुत ही बढ़िया है। अगर Nifty बैंक सक्सेसफुली मैनेज करता है इस लेवल को होल्ड रखने में 39,100 एंड 200 को क्लोजिंग बेसिस के ऊपर, तो यहाँ से अपसाइड के लिए Nifty बैंक हमें कंटिन्यू जा, जाता हुआ दिखाई दे सकता है। तो यहाँ से जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल है, जो कि मैंने कहा हुआ था आपको कि 40,000 का लेवल रहेगा, तो 40,000 के ऊपर अभी Nifty बैंक के लिए नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल है। अगर Nifty बैंक सक्सेसफुली 40,000 भी क्लियर कर देता है तो फिर से अपसाइड के लिए बुलिश मोमेंटम कंटिन्यू रहेगा, क्योंकि पहले भी मैंने आपसे कहा है कि अगर 40,000 के ऊपर Nifty बैंक सस्टेन कर लेता है तो यहाँ से Nifty बैंक हमें अच्छी खासी अपसाइड की रैली पकड़ता हुआ दिखाई देगा। अगर 40,000 के नीचे जाता है तो थोड़ा वीकनेस आता हुआ हमें दिखाई दे सकता है। तो वही सब सिनारियो यहाँ पे हमें कंटिन्यू होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो अभी यहाँ से आगे की अगर बात करें Nifty बैंक के लिए सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स की, तो देखिए फर्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा 39,650 का लेवल नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए। अगर Nifty बैंक 650 को ब्रेक करता है और इससे नीचे ट्रेड करता है तो Nifty बैंक 39,350 का सपोर्ट टेस्ट करता हुआ हमें दिखाई दे सकता है। अगर गिरावट रुकती नहीं है यहाँ पे तो 39,100 और 200 के जोन में Nifty बैंक हमें बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है। फिर डाउन साइड के लिए ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट के लेवल्स है और Nifty बैंक के लिए दिन में हजार डेढ़ हजार पॉइंट्स ऊपर नीचे करना कुछ बड़ी बात नहीं है। तो यहाँ से चांसेस है 39,000 भी ब्रेक होने के, अगर Nifty बैंक 39,650 या फिर 500 के नीचे ही ट्रेड करता है तो, तो ही निगेटिवनेस जो है वो कंटिन्यू हो सकती है। अपसाइड की अगर बात करूँ तो अपसाइड के लिए फर्स्ट रेजिस्टेंस 39,850 का लेवल रहेगा। अगर Nifty बैंक इस लेवल के ऊपर ओपनिंग करता है या फिर इस लेवल के ऊपर एक सस्टेनेबल मूव देता है तो यहाँ से Nifty बैंक हमें 40,050 एंड 40,250 के तरफ बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है इंट्राडे में ही, अगर 39,850 के ऊपर मैनेज कर लेता है तो। तो यहाँ से 250 या 350 भी Nifty बैंक हमें जाता हुआ दिखाई देगा। तो ये अपसाइड के लिए रेजिस्टेंस के लेवल से और ये डाउन साइड के लिए सपोर्ट के लेवल से Nifty बैंक के लिए। तो एक बार अगर हम लोग ऑप्शन चेन डेटा देखें Nifty बैंक का, तो अभी मेरे सामने Nifty बैंक का ऑप्शन चेन डेटा है। तो ऑप्शन चेन डेटा के ऊपर अगर ध्यान दें तो सबसे ज़्यादा जो ओपन इंटरेस्ट हमें बना हुआ दिख रहा है कॉल साइड में वो 41,000 के ऊपर दिख रहा है और जो सेकेंड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है वो 40,000 के ऊपर है। कॉल साइड में सबसे ज़्यादा राइटिंग भी हमें 39,900, 39,800 के ऊपर दिख रही है। तो यहाँ से Nifty बैंक अपने रेजिस्टेंस जोन के पास है, तो थोड़ा कॉशियसली ट्रेड कीजिएगा। सपोर्ट की बात करूँ तो सपोर्ट Nifty बैंक के लिए बना हुआ है 39,000 एंड 39,500 के लेवल के ऊपर फिलहाल। तो अभी Nifty बैंक के लिए ऑप्शन चेन डेटा हमने देख लिया है और चार्ट एनालिसिस भी कर लिया है। तो आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर यहाँ तक देखा है तो वीडियो को लाइक करके ही जाना, अगर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना और अगर वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, जिनको भी ये वीडियो यूज़फुल है उन सबके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.